Hello everyone, this is Savita Pathak. कल की वीडियो क्लास में हमने अपने फर्स्ट चैप्टर गदखंड का दो बैलों की कथा के क्वेश्चन आंसर किए थे। वन टू एट हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। आज हम अपना क्वेश्चन नंबर नाइन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है हमारा, आशय स्पष्ट कीजिए। फर्स्ट है उसमें दो है, उसमें फर्स्ट हमारा है अवश्य उनमें ऐसी कोई गुप्त शक्ति थी जिसके जीवों की श्रेष्ठता का दावा करने वाला मनुष्य वंचित है। आंसर है हमारा, हीरा मोती के पास अपने भाव और विचार प्रकट करने के लिए भाषा नहीं थी, किंतु वे मौन भाव से ही एक दूसरे की मन की बात समझ जाते थे। यह उनमें एक गुप्त शक्ति थी। मनुष्य भले ही अपने को सारे प्राणियों से श्रेष्ठ समझता हो, लेकिन उसके पास यह शक्ति नहीं है, उसे बोलकर ही अपने भाव और विचार प्रकट करने पड़ते हैं। ये हुआ हमारा फर्स्ट जो नाइन जो नाइन नंबर का क्वेश्चन है उसमें फर्स्ट है, उसका आशय स्पष्ट कंप्लीट हुआ। सेकंड है इसमें, उस एक रोटी से उनकी भूख तो शांत क्या होती, पर दोनों के हृदय में मानो भोजन मिल गया। आंसर है इसका, हीरा और मोती के व्यवहार से चिढ़कर गया ने उनको सूखा भूसा डाल दिया। इस अपमान से दोनों के मन में बड़ा दुख था। तभी एक छोटी सी लड़की ने आकर उन्हें एक एक रोटी खिलाई। इस पर एक रोटी से उनकी भूख शांत होने का तो कोई प्रश्न ही नहीं था, लेकिन लड़की के प्रेमपूर्ण व्यवहार से उनके हृदय तृप्त हो गए और हीरा और मोती भी तो प्रेम और सहानुभूति के भूखे थे। अर्थात कि उस एक रोटी से उन दोनों बैलों की भूख शांत नहीं होने वाली थी, लेकिन वो क्या है, केवल उस बच्ची ने उन्हें वो एक रोटी बड़े प्रेम से खिलाई। इसके कारण उनकी जो अंदर की जो आत्मा थी वो क्या हो गई, प्रेम से परिपूर्ण हो गई। अर्थात वो उन्हें केवल एक सहानुभूति चाहिए थी और वो केवल उस छोटी बच्ची के माध्यम से ही उसे मिल पा रही थी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, ज्ञान ने हीरा और मोती को दोनों बार सूखा भूसा खाने के लिए क्यों दिया? ये हमारे ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है, तो इसका आंसर है हमारा गै, वह हीरा मोती के व्यवहार से दुखी था। अब है हमारे नेक्स्ट रचना और अभिव्यक्ति वाले जो क्वेश्चन आंसर है, इसमें फर्स्ट इलेवन नंबर का जो क्वेश्चन है वो है, हीरा और मोती के शोषण के खिलाफ आवाज़ उठाई, लेकिन उसके लिए प्रताड़ना भी सही। हीरा मोती की इस प्रतिक्रिया पर तर्क सहित अपने विचार प्रकट करें। आंसर है, कहानी के पात्र हीरा और मोती स्वाभिमानी व्यक्तियों के प्रतीक है। जब जब उन पर अन्याय हुआ या उनका शोषण करने की चेष्टा की गई, उन्होंने उसका पूरी शक्ति से विरोध किया। उनकी यह प्रतिक्रिया उनके स्वाभिमानी स्वभाव के अनुकूल और सराहनीय है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, क्या आपको लगता है कि यह कहानी आज़ादी की लड़ाई की ओर संकेत करती है? आंसर है हमारा, दो बैलों की कथा के द्वारा लेखक ने देशवासियों को स्वाधीनता के लिए त्याग और बलिदान की प्रेरणा दी है। कहानी के दोनों बैल स्वतंत्रता सेनानियों के प्रतीक हैं। वे अपने स्वतंत्रता और सम्मान के लिए निरंतर संघर्ष करते दिखाई देते हैं। इस प्रकार कहानी प्रतीकों और संकेतों के द्वारा पाठकों को भारतीय स्वतंत्रता संग्राम से जोड़ रही है। ये हुआ हमारे जो क्वेश्चन आंसर है कंप्लीट। इस तरह हमारा जो फर्स्ट लेसन है वो आज कंप्लीट होता है। कल हम अपना नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे। ये वर्क आपको फिर नोटबुक में राइट करना है।